bjp में इस वक्त एक हंगामा देखने को मिल रहा है और ये हंगामा की जो वजह है वो है arvind kejriwal। जी हाँ, arvind kejriwal ने एक बयान दिया है जो सुर्खियों में बना हुआ है, जिसके बाद उनके इस बयान के चलते गृह मंत्री अमित शाह और यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ को मुश्किलों में डाल दिया है। आपको बता दें कि bjp में जहां पीएम मोदी नंबर वन पर माने जाते हैं, तो वहीं नंबर टू पर अमित शाह और योगी आदित्यनाथ को रखा जाता है। लेकिन केजरीवाल ने अपनी एक चाल से तीनों को ही ढेर कर दिया। दरअसल जेल से बाहर आने के बाद arvind kejriwal ने कहा था कि मोदी अमित शाह को पीएम बनाएंगे। आने वाले साल में वे 75 साल के हो जाएंगे और शाह को अपनी कमान सौंप देंगे और सीएम योगी आदित्यनाथ से उनकी कमान छीन लेंगे। केजरीवाल के इस बयान के बाद bjp में घमासान मच गया है। सवाल उठने लगे हैं। bjp मोदी का चेहरा दिखाकर वोट मांग रही है। arvind kejriwal की बयान के बाद अमित शाह जबरदस्त मेहनत करते हुए भी नजर आ रहे हैं। arvind kejriwal के बयान के बाद हलचल मची हुई है। सवाल उठ रहे हैं कि क्या पीएम मोदी रिटायर हो रहे हैं, जिसके बाद अमित शाह ने उनके इस बयान पर तीखी टिप्पणी करते हुए कहा कि रिटायरमेंट का bjp के संविधान में कोई जगह नहीं है। उन्होंने कहा कि पीएम मोदी अपने तीसरे चरण को भी पूरा करेंगे। तो वहीं योगी आदित्यनाथ ने कहा कि पीएम मोदी के नेतृत्व में देश को गर्व है। इस तरीके से arvind kejriwal के बयान के साथ ही भाजपा की तरफ से भी तीखी बयानबाजी देखने को मिली। आपको बता दें कि ये तीखी बयानबाजी तब हुई जब arvind kejriwal के बयानों से बौखला गए।